नमस्कार, SPN9NEWS आप देख रहे हैं। telangana विधानसभा चुनावों का ऐलान हो गया है। राज्य की सभी 119 सीटों पर 30 नवंबर को वोट डाले जाएंगे। इसके चलते ही सियासी दल अपने अपने चुनावी अभियान को धार देने में जुट गए हैं। भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस के मुखिया केसीआर सत्ता की हैट्रिक लगाने के लिए हर संभव कोशिश में जुटे हैं, लेकिन इस बार 2014 और 2019 की तरह सियासी राह उनकी आसान नहीं दिख रही है। कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पूरे दमखम के साथ किंग बनाने के लिए चुनावी मैदान में उतर चुकी हैं, जबकि बीएसपी और असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम भी किंग मेकर बनने के लिए बेताब हैं। आंध्र प्रदेश से अलग होकर telangana 2013 में अलग राज्य बना था, जिसके बाद से केसीआर का दबदबा रहा है। केसीआर 2014 और 2019 में लगातार दो चुनाव प्रचंड बहुमत के साथ जीतकर सत्ता पर काबिज हैं और अब तीसरी बार जीत दर्ज करने के लिए जद्दोजहद में जुटे हैं। केसीआर telangana के अभी तक ग्रामीण और शहरी दोनों ही क्षेत्रों में एक मजबूत आधार के साथ खड़ी रही है, लेकिन इस बार सत्ता विरोधी लहर से जूझना पड़ रहा है। हालांकि केसीआर अपनी कल्याणकारी योजना के दम पर सत्ता में वापसी की उम्मीदें लगाए हुए हैं। केसीआर ने चुनाव की तारीखों के ऐलान से करीब डेढ़ महीने पहले ही 119 सीटों में से 105 सीट पर अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर रखा है। ओवैसी की पार्टी के साथ उनका बेहतर तालमेल बनाकर मुस्लिम वोटों को साधने के लिए कवायद भी कर रखी है। इसके बावजूद जिस तरह से telangana में इस बार कांग्रेस और बीजेपी चुनौती बनकर खड़े हैं, उससे मुकाबला त्रिकोणीय होने के आसार दिख रहे हैं। बता दें कि केसीआर के सामने सबसे बड़ी चुनौती इस बार कांग्रेस से मिल रही है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के साथ ही कांग्रेस telangana की सियासी जंग फतेह करने में जुट गई है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष रेवंत रेड्डी की जन यात्राओं को मिली सफलता से पार्टी उत्साहित है और पूरे दमखम के साथ चुनाव लड़ रही है। प्रियंका गांधी वाड्रा, राहुल गांधी और कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की जनसभाएं हो चुकी हैं। इसके अलावा हैदराबाद में कांग्रेस कार्य समिति की बैठक के बाद हुई रैली में सोनिया गांधी को सुनने उमड़ी भीड़ ने बीआरएस के मुकाबले कांग्रेस को ला दिया है। कांग्रेस का मानना है कि बीआरएस के खिलाफ एक मजबूत सत्ता विरोधी लहर है जो उसके सत्ता में आने के लिए मदद साबित हो सकती है। पिछले दिनों बीआरएस के कई नेता कांग्रेस में शामिल हुए हैं। कांग्रेस ने मुफ्त बिजली, पेंशन सहित तमाम लोक लुभावने वादे कर रखे हैं। इसके अलावा बीजेपी के लोकसभा चुनावों के बाद से ही तेलंगाना में सक्रिय है। प्रदेश अध्यक्ष जी किशन रेड्डी आक्रामक तरीके से चुनावी प्रचार में जुटे हैं। तीन अक्टूबर को निजामाबाद में पीएम नरेंद्र मोदी की जनसभा थी, जिसमें उन्होंने केसीआर पर एनडीए में शामिल होने की कोशिश करने का आरोप लगाया था, लेकिन बीजेपी वहां पर हिंदुत्व की पिच पर खुलकर खेल रही है। तो वहीं पिछले चुनाव में बीजेपी को एक सीट पर जीत मिली थी, जो बढ़कर फिलहाल तीन हो गई, लेकिन इस बार बीजेपी की कोशिश दहाई के अंक में विधायकों की संख्या को पहुंचाने की है। 2018 में विधानसभा चुनावों में केवल एक सीट जीती थी, लेकिन 2019 में चार लोकसभा सीटें जीती थी। यही वजह है कि बीजेपी इस उम्मीद में है कि उसकी सीट बढ़ सकती है। इसके अलावा तेलंगाना में असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी एआईएमआईएम का अपना सियासी आधार है। पार्टी हैदराबाद में मुसलमान मतों के सहारे पिछले दो चुनाव से सात सात सीटें जीतने में सफल रही है। हैदराबाद के पुराने शहर की विधानसभा सीटों पर ओवैसी की पार्टी जीत हासिल करती है। ऐसे में उनकी कोशिश किंग मेकर बनने की है, जिसके लिए मुस्लिम मतों को अपने साथ एक मुश्त जोड़े रखना चाहते हैं। इस तरह तेलंगाना में किसी भी दल को बहुमत नहीं मिलने पर उन्हें लगता है कि उनकी भूमिका अहम हो सकती है। वहीं ओवैसी की नक्शे कदम पर बीएसपी भी चल रही है और उसकी कोशिश दलित समुदाय के सहारे किंग मेकर बनने की है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और तमाम की फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों को लेकर अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए SPN9NEWS।